Hello Dosto, कैसे हैं आप सब? मेरा नाम दीपक है और मैं आप सबका स्वागत करता हूं मेरे चैनल Apka HR Consultant में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे जॉब इंटरव्यूज़ के बारे में। वैसे नॉर्मली सब लोग जानते हैं कि JOB INTERVIEW क्या होता है, लेकिन मैं इसको डिटेल में बताना चाहूँगा और इसमें बताऊंगा कि क्या-क्या चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं, कौन-कौन से PROCESS होते हैं JOB INTERVIEW में और किस प्रकार से चयन होता है एक कैंडिडेट का JOB INTERVIEW के लिए। तो इसमें यह हम डिटेल में जानेंगे। तो बिना देरी किए हुए चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहले JOB INTERVIEW की डेफिनेशन जान लेते हैं। तो जो job JOB INTERVIEW होता है वो एक प्रकार का कम्युनिकेशन होता है या INTERVIEW होता है जिसमें कि जो कन्वर्सेशन होती है वो job के रिलेटेड कंसिस्ट होती है। और ये जो कन्वर्सेशन होती है ये एक एप्लीकेंट जो कि INTERVIEW के लिए गया है, एप्लीकेंट बोल सकते हैं या कैंडिडेट बोल सकते हैं, उसके और जो रिप्रेजेंटेटिव है company का, यहाँ पे एचआर होगा जो कि company का रिप्रेजेंटेटिव है, उसके बीच जो डिस्कशन होता है हायरिंग को लेके, job के लिए जो हायरिंग को लेके, उसको हम JOB INTERVIEW बोलते हैं। तो सिंपल से टर्म में अगर हम बात करें तो JOB INTERVIEW का मतलब होता है जब एक कैंडिडेट किसी job के लिए जाता है, किसी INTERVIEW के लिए जाता है, जो वहाँ पे कम्युनिकेशन जो होती है एक कैंडिडेट के बीच और वहाँ के के रिप्रेजेंटेटिव के बीच हायरिंग को लेके, उसको हम JOB INTERVIEW कहते हैं। Hope आप लोगों को क्लियर होगा। अब जो जॉब इंटरव्यूज होते हैं are the common process of employee selection. जो भी employee सिलेक्शन होता है उसको लेके ये नॉर्मल सा फॉर्मेलिटी होता है। और अगर आपको किसी भी job के लिए जाना है और सिलेक्शन होना है तो उसके लिए JOB INTERVIEW का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। जो PROCESS है INTERVIEW का is usually includes the evaluation of resume from the interested candidate. अगर आपको JOB INTERVIEW के लिए जाना है तो आप ऐसे ही नहीं जा सकते। सबसे पहले आपको अपना एक रिज्यूमे बनाना होता है, एक बायोडेटा बनाना होता है। वो रिज्यूमे और बायोडेटा फिर उसके बाद आप उस company को भेजते हैं। फिर वो company जो है उस रिज्यूमे को इवैल्यूएट करती है और देखती है कि क्या जो कैंडिडेट है उनके रिक्वायरमेंट के हिसाब से फिट बैठ रहा है कि नहीं, तब वो आपको INTERVIEW के लिए बुलाती है। तो जो नेक्स्ट स्टेप है वो है after screening a small number of candidate are asked to come for the job interview. Simple से जो मैंने अभी बताया कि जब आपका जो रिज्यूमे है वो स्क्रीन हो जाता है और company को जब लग जाता है कि यार हाँ इस बंदे का INTERVIEW लेना सही रहेगा, इससे बात करना सही रहेगा, और उसके बाद हम देखते हैं कि क्या ये फिट बैठता है company के लिए कि नहीं, तो उसको INTERVIEW के लिए बुलाया जाता है या JOB INTERVIEW के लिए बुलाया जाता है। Hope आप लोगों को JOB INTERVIEW के बारे में जो क्लैरिटी होगी वो मिल गई होगी। चलिए अब आगे चलते हैं। यहाँ पे हम लोग जान लेते हैं PROCESS क्या होते हैं JOB INTERVIEW के। देखिए, जो PROCESS है JOB INTERVIEW के वो पांच प्रकार के हैं और इसमें भी जो है तीन फेजेस में डिवाइड होते हैं। तो सबसे पहले है प्री INTERVIEW। जो प्री INTERVIEW होता है वो उसमें रिज्यूमे स्क्रीनिंग होती है, selection of candidate for interview होता है। फिर एक INTERVIEW फेज होता है जिसमें कि जो INTERVIEW कंडक्टेड जो होता है इस फेज में होता है। देन पोस्ट INTERVIEW फेज होता है। तो पोस्ट INTERVIEW फेज में क्या होता है, आपका ऑफर रिलीज होता है, और सैलरी नेगोशिएशन होता है। तो ये सब तो तीन फ़ेज़ में होता है। तो तीन फ़ेज़ में ये पाँच स्टेजेस आते हैं। सबसे पहला है रिज्यूमे स्क्रीनिंग। तो जब आप रिज्यूमे बनाते हैं और जब आप रिज्यूमे भेजते हैं किसी company में तो वो जाता है जो जिसने भी रिक्विजिशन दिया होगा, जिसमें मैनेजर ने रिक्विजिशन दिया होगा कि भाई मुझे इस प्रकार का कैंडिडेट चाहिए, तो उसके बेसिस पे ही आपका रिज्यूमे स्क्रीन किया जाता है। जैसे आप रिज्यूमे किसी company में भेजते हैं तो वहाँ पे वो एचआर के पास जाएगा, कई बार एचआर स्क्रीन करते हैं, अगर एचआर नहीं कर पाते हैं तो वो फिर आगे टीम लीडर को भेजते हैं या मैनेजर को बोलते हैं जिन्होंने रिक्विजिशन दिया होता है job के लिए, उनके पास भेजते हैं। अगर वो उनको लगता है कि हाँ इस कैंडिडेट को बुला लेना चाहिए, तब आपको कॉल किया जाता है INTERVIEW के लिए। तो ये सबसे पहला फ़ेज़ होता है रिज्यूमे स्क्रीनिंग। अगर आपका रिज्यूमे स्क्रीन अच्छे से हो जाता है तब आपको job के लिए बुलाया जाता है, जब तब आपको INTERVIEW के लिए बुलाया जाता है। देन अगला है selection of candidate for interview. तो जैसे मैंने बताया कि जब आपका रिज्यूमे स्क्रीन हो जाता है, देन उसके बाद जो है कुछ नंबर ऑफ कैंडिडेट जिनको जो है INTERVIEW के लिए बुलाया जाना है। तो सबसे पहले देखिए, कई कोई भी company होती है तो वहाँ पे जब आप अपना रिज्यूमे डालते हैं तो अकेले आप ही नहीं हैं जो रिज्यूमे डाल रहे हैं, बहुत सारे लोग हैं उस job के लिए अप्लाई कर रहे हैं। तो उस समय जो है रिज्यूमे को स्क्रीन किया जाता है। स्क्रीन करने के बाद लेट्स से एट एक सौ पचास रिज्यूमे आए तो 150 में से 25 रिज्यूमे जो का जो है सिलेक्शन होता है। तो जो 25 रिज्यूमे का सिलेक्शन होता है, इसका मतलब जो 25 रिज्यूमे हैं उनके कैंडिडेट्स को बुलाया जाता है, वो 25 रिज्यूमे वाले कैंडिडेट्स को बुलाया जाता है। तो फिर जो अगला स्टेप आता है वो आता है INTERVIEW कंडक्टेड का। जैसे ही इन 25 कैंडिडेट को बुला लिया जाता है INTERVIEW के लिए, फिर उनका INTERVIEW कंडक्ट करवाया जाता है। अब यहाँ पे भी INTERVIEW कंडक्ट करने का बहुत सारा PROCESS होता है, बहुत सारे जो है कई राउंड्स होते हैं। आप लोगों ने बड़ी-बड़ी company में सुना होगा कि 5 राउंड होते हैं, 6 राउंड होते हैं, कई company में जो है 10-10 राउंड होते हैं बहुत बड़ी-बड़ी company में। तो डिपेंड करता है कि company कितनी बड़ी है, कितने प्रकार के उनको राउंड्स रखने हैं, क्या-क्या राउंड्स रखने हैं, ठीक है। तो ये सारा चीज़ इसमें कवर हो जाता है। तो आपका INTERVIEW यहाँ पे कंडक्ट होता है, आपका ग्रुप डिस्कशन हो सकता है, एचआर INTERVIEW हो सकता है, टेक्निकल INTERVIEW हो सकता है, रिटर्न जो है का INTERVIEW हो सकता है। तो ये सारे के सारे यहाँ INTERVIEW कंडक्ट हो जाते हैं। जैसे ही आपका INTERVIEW कंडक्ट हो जाता है, कैंडिडेट का चयन हो जाता है कि भाई इस कैंडिडेट को अब लेना है, तो अगला जो PROCESS आता है वो है सैलरी नेगोशिएशन। फिर सैलरी नेगोशिएशन के लिए जो है आपको बुलाया जाता है, फिर आपके और एचआर के बीच जो है वार्तालाप होती है और उसमें जो है आपको सैलरी नेगोशिएशन करना होता है। सैलरी नेगोशिएशन अगर आप अच्छे से कर लेते हैं तो आपको अच्छी सैलरी मिल जाती है। कई लोग जो है अच्छे से नहीं कर पाते हैं तो वो कम सैलरी उनको मिलती है। मैं यहाँ क्लियर कट बता रहा हूँ, सैलरी नेगोशिएशन पूरा का पूरा आपके ऊपर निर्भर करता है, आप किस हिसाब से सैलरी नेगोशिएशन करते हैं। मैंने सैलरी नेगोशिएशन के ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो बनाए हैं, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो उसको जाके देख लीजिएगा, वहाँ पे आपको काफ़ी सारी चीज़ें जानने को मिल जाएँगी। तो सैलरी नेगोशिएशन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करता है आपके job को लेके। तो यहाँ पे सैलरी नेगोशिएशन होती है। सैलरी नेगोशिएशन हो जाने के बाद जो है दोस्तों अगला ऑफर आता है जो टॉपिक आता है वो है ऑफर रिलीज का। तो सैलरी नेगोशिएशन होने के बाद अगर कैंडिडेट सही लग जाता है, उनकी जो पे स्केल है उसमें फिट बैठ जाता है, तब जो है company ऑफर रिलीज कर देती है। और ऑफर रिलीज का क्या मतलब है? ऑफर लेटर रिलीज कर देती है। तब आपको जो ऑफर लेटर आता है उसको आपको साइन करके देना होता है, देन आपका जो है job कंफर्म होता है। तो ये पूरा का पूरा जो है INTERVIEW का PROCESS होता है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इस स्लाइड में हम लोग जानते हैं कि JOB INTERVIEW का Format क्या-क्या होता है, किस-किस प्रकार के Format होते हैं JOB INTERVIEW के। तो देखिए, जो सबसे पहला Format है केस बेस्ड INTERVIEW। अब केस बेस्ड INTERVIEW का क्या मतलब होता है? केस बेस्ड INTERVIEW का मतलब होता है जहां पे केस स्टडी दी जाती है। जब आप INTERVIEW के लिए जाते हैं तो वहां पे आपको केस स्टडी दी जाती है सॉल्व करने के लिए, और आपसे एक्सपेक्ट किया जाता है कि जो आपको केस स्टडी दी गई है उसका आप रेजोल्यूशन निकाल के देंगे, उसके आप जवाब निकाल के देंगे। अब जिन लोगों को केस स्टडी नहीं पता उनको मैं बता दूं, केस स्टडी का बेसिकली मतलब होता है कोई भी company में किसी प्रकार का जो है इशू अगर चल रहा है, उस इशू को आपको रिजॉल्व करने के लिए दिया जाता है। तो जो भी इशू है वो केस स्टडी का काम करता है और आप जो आंसर देंगे वो रेजोल्यूशन का काम करेगा। तो केस बेस्ड INTERVIEW इसको बोलते हैं। दूसरा आता है पैनल बेस्ड INTERVIEW। अब पैनल बेस्ड INTERVIEW में आप लोग नाम से ही समझ गए होंगे, पैनल का मतलब जो है चार पांच लोगों का ग्रुप होता है, इंटरव्यूअर्स का ग्रुप होता है, वो बैठते हैं और वो फिर INTERVIEW लेते हैं। ये पैनल INTERVIEW अधिकतर आप लोगों ने जो है आईएएस वगैरह के जो बड़े-बड़े INTERVIEW होते हैं सरकारी job के, उसमें जो है चार पांच लोगों का जो है एक पैनल बैठता है और जो आईएएस के लिए INTERVIEW देने गए होते हैं उनका INTERVIEW लेता है। कई बार ऐसा होता है जो बहुत बड़ी-बड़ी बहुत बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं वहां पे भी पैनल इंटरव्यूज होते हैं। तो चार पांच लोगों का पैनल बैठता है और वो लोग जो है एक-एक करके अपने सवाल जो INTERVIEW के लिए कैंडिडेट आया उससे पूछते हैं और सही लगता है तो फिर उसको लेते हैं। देन अगला आता है ग्रुप INTERVIEW। देखिए, ग्रुप INTERVIEW और ग्रुप डिस्कशन में जो है कंफ्यूज मत होइएगा। यहाँ ग्रुप INTERVIEW से मेरा मतलब है दो तीन कैंडिडेट को बैठा के उनका INTERVIEW एक जो है पर्सन लेता है, जो कि एचआर हो सकता है या company का कोई रिप्रेजेंटेटिव हो सकता है, वो ले सकता है। लेकिन ग्रुप में कौन बैठा है? ग्रुप में यहाँ पे कैंडिडेट बैठे होते हैं, इसलिए इसका नाम ग्रुप INTERVIEW होता है। ठीक है, तो ये एक अगला अगला Format होता है। देन नेक्स्ट आता है स्ट्रेस बेस्ड INTERVIEW। देखिए, स्ट्रेस बेस्ड INTERVIEW बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है दोस्तों, क्योंकि आजकल के समय स्ट्रेस बेस्ड INTERVIEW काफ़ी ज़्यादा हो रहे हैं। यहाँ पे स्ट्रेस बेस्ड INTERVIEW में क्या होता है, आपके सामने एक ऐसी स्ट्रेसफुल सिचुएशन रख दी जाएगी, तब वहां पे आपको चूज करना पड़ेगा कि अच्छा क्या सही है क्या गलत है। फॉर एग्जाम्पल, आपसे पूछ लिया गया कि अगर आपने अपने कोलीग को चीटिंग करते पकड़ा, आ, कम company में चीटिंग करते या चोरी करते पकड़ा, तब आपका क्या रिएक्शन होगा, आप क्या करेंगे, आपको क्या आप मैनेजमेंट को बताएंगे, क्या आप नहीं बताएंगे। तो ये इस प्रकार के स्ट्रेस बेस्ड इंटरव्यूज भी होते हैं दोस्तों। देन लास्ट में आता है टेक्निकल INTERVIEW। अब टेक्निकल INTERVIEW जो है हर एक company में होते हैं, जो भी टेक्निकल बेस नॉलेज चाहते हैं वहां पे टेक्निकल इंटरव्यूज होते हैं। तो ये प्रकार के पांच Format है दोस्तों, पांच Format के हिसाब से जो है JOB इंटरव्यूज होते हैं। Hope आप लोगों को ये पांचों Format समझ में आ गए होंगे।
दोस्तों, आज के लिए इतना ही था। आशा करता हूँ कि आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक जरूर कीजिएगा, अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं इसी प्रकार के नए नए कंटेंट आप लोगों के लिए लेके आता रहूँगा। बस अपना प्यार इसी तरह से बनाए रखिएगा। मैं आप लोगों से मिलूंगा अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा दोस्तों। धन्यवाद।